हरे कृष्णा, कैसे आप सभी? I believe आप सब बढ़िया होंगे। चलिए आज का टॉपिक हम देखने वाले हैं कि बहुत डिटेल्ड में बस यही देखेंगे आज कि Aapke SPOUSE ke LooKs kese Honge, ठीक है। Aapke SPOUSE ke LooKs kese Honge, वो दिखने में कैसे लगते होंगे, आज की इस रीडिंग में हम बस यही देखेंगे, ठीक है। और लास्ट में कुछ अगर हमने उनका लव मैसेज आपके लिए निकालना होगा तो वो भी निकाल लेंगे, ठीक है ना। तो आज कंप्लीट फोकस उनके लुक्स पे हम करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले भगवान का नाम लीजिए, अपनी एनर्जी क्लेंस करिए और फिर देखते हैं आपके दो कार्ड्स क्या आते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच आप सबकी ब्लेसिंग्स के लिए, ऐसे ही ब्लेसिंग्स देते रहा करें। ओके, दोनों कार्ड्स बहुत अच्छे आए हैं, बहुत ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं। Pile one we have the moon, ठीक है, द मून कार्ड। एक मिनट, फोकस नहीं आ रहा। द मून, ठीक है, देख लीजिए इस कार्ड को जी भरकर, बहुत प्यारा लग रहा है। हम्म। और ये है टू ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। देख लीजिए आपका कौन सा कार्ड है, आपको किस कार्ड से सबसे ज़्यादा एक कनेक्टेड फील हो रहा है, द मून और द टू ऑफ वॉन्ड्स। एक मेजर अरकाना है, एक माइनर अरकाना है। और अगर आपने, अम, ठीक है, कंप्लीट क्लियर रखते हैं। एक मून एनर्जी है, एक सन एनर्जी है, एक नाइट टाइम है, एक डे टाइम है। Choose your favourite, okay, choose your favourite. तो ये है पाइल वन, मून और फुल पूरा, जैसे कहते हैं ना पूरा चाँद, जैसे होता है ना बिल्कुल पूरा चाँद होता है, फुल मून बिल्कुल, हाँ। और नाइट टाइम बिल्कुल रात का समय, मिडनाइट भी हो सकता है। और ये थोड़ा फॉरेस्ट एरिया मुझे थोड़ा नज़र आ रहा है। तो night time, moon, forest area, ये ब्रिज, जो भी चीज़ आपको अपनी ओर खींच रही है वो आप चूज़ कर लीजिए। और इसमें है डे टाइम लाइक बीच और you can say guest house, थोड़ा गेस्ट हाउस की एनर्जी भी आ रही है। बीच के आसपास कोई गेस्ट हाउस हो, डे टाइम हो और सन एनर्जी, तो ये वो दिखा रहा है। तो सीधा सीधा है, ये मून एनर्जी, ये सन एनर्जी, ये नाइट टाइम, ये डे टाइम, ये फॉरेस्ट एरिया और ये थोड़ा थोड़ा सपोज माउंटेन भी है तो माउंटेन एरिया, ठीक है, थोड़ा थोड़ा से थोड़े थोड़े आइलैंड्स बने हैं ना, ये वो एरिया है। तो आप अपना चूज़ कर लीजिए फेवरेट कौन सा है, नाइट टाइम है या डे टाइम है, मून है या सन है, ठीक है, बीच है या फिर फॉरेस्ट है। तो अपने पास सेलेक्ट कर लीजिए, मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पहलवान, चलिए देखते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं आपके फ्यूचर SPOUSE, आप मतलब आपके फ्यूचर SPOUSE kese Honge दिखने में। Okay, how do you feel, आज हम ये देखेंगे। बस उनके LooKs के बारे में आज हम पूरा फोकस करने वाले हैं अच्छे से बिल्कुल। सबसे पहले हम भगवान का नाम लेंगे, फिर उसके बाद आपकी रीडिंग शुरू करते हैं, ठीक है।
ओके, जिन्होंने भी पाइल वन सेलेक्ट करा है, आपका आया है moon card. Like if you selected a moon energy और नाइट एनर्जी, ठीक है, तो आपके SPOUSE से मुझे जो एक वाइब आ रही है ना, वो ऐसी आ रही है कि ही इज़ और शी इज़ वेरी मिस्टीरियस। वो बहुत मिस्टीरियस किस्म के, स्पेशली उनकी आँखें, उनकी आँखों में ना एक अलग ही चमक होगी, एक अलग ही ना, मतलब कहते हैं ना, एक अलग सी खामोशी, एक अलग सी चमक, मतलब उनकी आँखें इतनी रोमांटिक होंगी। आई लैशेस बहुत खूबसूरत हो सकती हैं। देखो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ना, बहुत छोटा सा आपको दिख रहा होगा ये, तो उनकी आँखें बहुत खूबसूरत हो सकती हैं, स्पेशली हिज और her eyelashes are so long, बहुत लंबी आई लैशेज होंगी, पलकें मतलब। और हाइट मुझे यहाँ पर विमेन की काफ़ी लंबी नज़र आ रही है, ऑन एन एवरेज मतलब अच्छी नज़र आ रही है। और जो मेल है उनकी एवरेज हाइटेड नज़र आ रहे हैं। अब यहाँ मैं आपको एक बार नहीं सेट कर सकती, आप इसे एवरेज हाइट मान के चलो, एवरेज टू लॉन्ग, ठीक है, ये मेल फीमेल दोनों की है, एवरेज टू लॉन्ग। और बाल बहुत घने होंगे, बाल बहुत खूबसूरत होंगे, चाहे औरत हो या मर्द हो, बहुत ही खूबसूरत बाल होंगे। ब्लैक हेयर्स कंप्लीट या डार्क ब्राउन हेयर्स मुझे नज़र आ रहे हैं। स्पेशली जो फीमेल्स होंगी वो बीच में से मांग निकालती होंगी <coughs> या फिर आ, निकालती ही नहीं होंगी मांग, वो अपने आप ही कहीं ना कहीं से निकल जाती होगी, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है। और जो मेल्स हैं उनके बाल मुझे थोड़े से ना आ, कैसे समझाऊं, थोड़े वेवी किस्म के नज़र आ रहे हैं। और थोड़े से ना वो अपने बालों को ऐसा ना इधर उधर करके रखते होंगे, क्योंकि जब वो अपने बालों को बिल्कुल स्ट्रेट कर लेते होंगे ना, स्पेशली जो आपके मेल SPOUSE होंगे, <laughs> तो वो ना बहुत बेबी, उनका ना बेबी फेस लगता होगा। तो वो अपने हेयर स्टाइल को लेकर ना थोड़ा सा, मतलब अपने हेयर स्टाइल का ना वो थोड़ा ऐसे ही रखते होंगे कि थोड़े थोड़े इधर उधर ही रहे मेरे बाल, ज़्यादा स्ट्रेट हो गए तो मैं बिल्कुल बेबी लगूंगा। <laughs> ठीक है, ऐसा हो सकता है। लाइक मैं आपको दिखाती हूँ, मैं मेरे को कैसा यहाँ चैनल हो रहा है, मैं दिखाती हूँ आपको। जैसे थोड़ा थोड़ा ऐसा देख सकते हो आप, ऐसे थोड़ा ऊपर से ना बिखरा बिखरा सा, नॉट साइड, ये ये चीज़ थोड़ा ऊपर देख रहे हो ना आप, ऐसा। तो मतलब कुछ इस तरीके का उनका हेयर स्टाइल हो सकता है बेसिकली जो यहाँ पर नज़र आ रहा है। इससे अलग भी हो सकता है ऑब्वियसली, बट देखो हेयर स्टाइल तो कोई भी बना लो, लेकिन उनका थोड़ा सा ना ऐसा बिखरा बिखरा सा ही लगता होगा। तो आज मैंने आपको हिंट थोड़ा दे दिया कि कैसा थोड़ा थोड़ा हो सकता है। और अगर देखें <coughs> कॉम्प्लेक्शन उनका मुझे रेडिश थोड़ा नज़र आ रहा है, थोड़ा सा पेल टू रेडिश। आप इसे बिल्कुल फेयर नहीं कह सकते, बिल्कुल डार्क नहीं कह सकते, pale to reddish, pale to dusky, dusky थोड़ा रेडिश में, मतलब ऐसा थोड़ा रेडिश टोन आता होगा इनके चेहरे पर, पिंकिश रेडिश पेल पीला सापन, तो ऐसा कुछ मुझे यहाँ नज़र आ रहा है। और जैसे भी आता टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, काफ़ी स्ट्रेंथ नज़र आ रही है, चाहे दिखने में इतने पतले भी नहीं होंगे तो इतने ये मतलब ऐसे भी नहीं कि बहुत ही बॉडी बिल्डिंग वाली, नहीं, ठीक होंगे, एवरेज होंगे, हो सकता है जिम वगैरह भी करते हो या करती हो, ठीक है, मतलब फिट होंगे, आप ये कह सकते हो कि फिट है ये इंसान, फिट है और बहुत स्ट्रेंथ है इस इंसान के मतलब अंदर, ठीक है। और चेहरा इनका थोड़ा सा ना जब आप जब देखोगे तो गोल हो सक, स्क्वायर शेप, थोड़ा सा स्क्वायर शेप ऐसे ऐसे, तो पूरा गोल नहीं, ऐसे थोड़ा सा ऐसे, जो आप बेबी बेबी का फेस देखा होगा ना, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे ही होता है, ऐसे पूरा गोल नहीं होता, ऐसे होता है थोड़ा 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 ऐसे। बेबी फेस थोड़ा नज़र आ रहा है या फिर थोड़ा लंबा फेस, आप बेबी फेस भी कह सकते हो, लंबा फेस भी कह सकते हो। ये दो तरीके के मुझे आ रहे हैं। और कान थोड़े छोटे छोटे हो सकते हैं इनके। एंड इन्हें ना जो भी फीमेल्स हैं उन्हें ज़्यादातर कुर्ती पहनना पसंद होगा, फ्लेयर्ड कुर्ती, अपने आप को काफ़ी ढक के रखना काफ़ी पसंद होगा। और जो मेल्स आ रहे हैं उन्हें थोड़ा लाइक कुर्ता और नीचे पैंट्स पहनना पसंद होगा, कुर्ता और पैंट्स ऐसे, ठीक है, नॉट जीन्स, पैंट्स, कपड़े की हो, कॉटन की हो, ऐसा। तो कुर्ता और पैंट्स पहनना काफ़ी पसंद होगा।
कोट्स वगैरह भी पहनते हो या फिर जहाँ ये काम करते हो या करती हो वहाँ पर कोट वगैरह पहने जाते हो या फिर पूरा एक ड्रेस कोड हो काफ़ी अच्छा, कोट और पैंट ऐसा कुछ, या पैंट्स तो हो ही वहाँ पर। लॉन्ग बूट्स या मीडियम साइज़ बूट्स आपके SPOUSE को बहुत पसंद होंगे या फिर उनके बूट्स का कलर ज़्यादातर ब्राउन रहता होगा, थोड़ा लाइट में रहता होगा, मस्टर्ड, ब्राउन, ब्लैक कंप्लीट नहीं रहता होगा। और देखें तो जब आपको कैसा फील होगा उन्हें देखकर, अब ये देखते हैं। देखो, एक तो ऊपर से नीचे तक उनको देखकर आपको ये लगेगा कि भाई दिख रहा है कि ये बहुत अच्छे परिवार से हैं, ठीक है, बहुत ही मतलब नामी परिवार कह सकते हो, या फिर इनको देखकर ऐसा लग रहा होगा कि इनके घर में ना मतलब सारे ही अपने स्पेशली हम दिख कैसे रहे हैं इस पे ध्यान रखते हैं, हमने क्या पहना है, या फिर अपने कल्चर को रिप्रेजेंट करना अपने ड्रेस से, ऐसा भी आपको दिख सकता है। या इनको देखकर ऐसे कुछ लोग होते हैं ना जिनको देखकर ही लग जाता है यार आप तो पंजाबी हो गए, आप तो राजस्थानी ही हो गए, आप तो हरियाणवी ही हो गए, मतलब आपको देखकर ही लगता है। तो बिल्कुल इनको देखकर ना आपको लगेगा ही है। और इनकी काफ़ी डार्क आईब्रोज होंगी, इनके फेस या इनके आईज़ के आसपास कहीं तिल हो सकता है, बियर्ड रखते होंगे, काफ़ी घनी आती होगी। और जो लड़कियां हैं उनका मुझे काफ़ी छोटी नोज़ नज़र आ रही है, काफ़ी ज़्यादा पतले भी नहीं लेकिन मीडियम टू थिन लिप्स हो सकते हैं। और ज़्यादातर पिंक पिंकिश लिप्स मुझे नज़र आ रहे हैं, या फिर थोड़े थोड़े मतलब नेचुरल वो रहती होंगी, ज़्यादा कोई लिपस्टिक वगैरह लगा के नहीं रखती होंगी, उन्हें पसंद नहीं होगा इतना। और आ, आ, थोड़ा बहुत वो हाथ में रिंग्स या फिर गले में कोई पेंडेंट पहन के रखती होंगी। और लॉन्ग पर्सेस वगैरह, जो कपड़े के पर्स होते हैं ना लॉन्ग, जो ऐसे थोड़े कैसे बनाऊँ बैग्स जैसे लगते हैं, वैसे उन्हें लेना काफ़ी पसंद होगा। और ज़्यादातर वो जीन्स और कुर्ती <coughs> कह सकते हो, या पजामी और कुर्ती, टॉप पजामी, ऐसी चीज़ें पहनती होंगी वो, ठीक है। साथ में कोई स्टॉल ले लिया, कभी कोई स्कर्ट, लॉन्ग स्कर्ट पहन ली, ठीक है। आ, उनको ऐसा एक हाथ में उनके वॉच भी हो सकती है। थोड़ा थोड़ा मुझे लुक में बताऊँ तो मुझे वो जो थ्री इडियट्स में करीना कपूर का लुक था ना, थोड़ा थोड़ा वैसा नज़र आ रहा है मुझे। और देखो आ, या फिर आप पीकू में भी देख सकते हो, जो दीपिका पादुकोण का लुक था, थोड़ा थोड़ा वैसा, मतलब dress wise, dress code wise. और आपको देखकर कैसा और महसूस होगा जब आप उन्हें देखोगे ना, यू फील लाइक बैलेंस्ड। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कुछ ओवर है या ये बहुत कम है। आपको ऐसा लगेगा कि हाँ ये बंदा अपना ध्यान रखता है, ये बंदा, ये बंदी अपना ध्यान रखती है हर एक चीज़ का, मतलब हमें क्या पहनना चाहिए, हमें कैसे रहना चाहिए, हर चीज़ का ऐसे ध्यान है।
तो इनके कपड़ों से, इनके आ, मतलब चलने ढलने से आप पता लगा लोगे ये व्यक्ति कैसा है, ठीक है। और we have the strength card. इनके जैसे कहते हैं ना, जितनी वेशभूषा में जान है उतनी आपके शब्दों में भी होनी चाहिए, आपके विचारों में भी होनी चाहिए, तो वो होगी इनके विचारों में भी और इनके शब्दों में भी। और जिससे कि आप समझोगे कि ऐसे ये दिख, दिखावे के लिए नहीं पहना है, कहीं ना कहीं संस्कार है इस व्यक्ति में। ऐसा नहीं कि बस आ, समझ लो कि कैसे समझाऊँ, कोई बहुत ट्रेडिशनल ड्रेस पहन ली। अब देखो ट्रेडिशनल ड्रेस भी ना हर कोई नहीं पहन सकता है, जिसमें वो इनहेरिट होते हैं ना संस्कार, जिसको पता है ये ड्रेस क्यों पहनी जाती है, ये ड्रेस पहन कौन सकता है, ठीक है, कौन लेजिटिमेट है, वही वही व्यक्ति धारण कर सकता है ऐसी ड्रेसेस को, हर कोई नहीं कर सकता। तो आ, मतलब वो व्यक्ति का मन भी उतना वैसा होना चाहिए स्ट्रॉन्ग, और उसके विचार, उसके शब्द उतने स्ट्रॉन्ग होने जितनी स्ट्रॉन्ग उसकी वेशभूषा है। तो आपको ये नज़र आएगा, आपको नज़र आएगी ये चीज़, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे टेन ऑफ स्वोर्ड्स है, तो हो सकता है जब वो आपका हाथ पकड़े ना, आपको थोड़ा स्ट्रेंथ उनके हाथ में नज़र आए, तो जब आप थोड़ा सा ऐसा करोगे ना, तो वो हल्का सा छोड़े ढीला अपना हाथ, मतलब वो थोड़ा तेज़ी से ऐसे पकड़ते होंगे ना, जैसे, तो आप थोड़े नाजुक से हो, थोड़े से कोमल से हो, तो फिर वो थोड़ा आपको आराम से पकड़ेंगे, <laughs> ठीक है। ऐसा हो, या उनके हाथ बड़े ह्यूज हो सकते हैं, काफ़ी ह्यूज हैंड्स, ओके, या फिर उनके हाथ थोड़े बड़े हो सकते हैं, आपसे थोड़े बड़े हो सकते हैं, आप बिल्कुल ही मतलब समा जाओ, <laughs> ठीक है। Page of swords, page of swords से कह सकते हैं कि आ, उन्हें ऊंचाइयाँ बहुत पसंद होंगी, लाइक उन्हें हाइट का कोई फोबिया नहीं होगा, उन्हें ऊंचाइयाँ बहुत पसंद होंगी। या फिर ये भी कह सकते हैं उनकी नाक बड़ी ऊंची हो सकती है, <laughs> ठीक है। मतलब वो थोड़े से ना हाइजीनिक होंगे, थोड़ा अपने हाइजीन को मेंटेन करके रखते होंगे, तो वो ऐसा नहीं कि हर कहीं बैठ जाए, हर कहीं कुछ कर ले, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा ना उनका रहेगा कि मतलब थोड़ा साफ सूफ करके ही बैठे जहाँ भी बैठे, थोड़ा सा भाई जैसे आप दोनों रेस्टोरेंट में मिल रहे हो तो फ़ोन को अंदर रखें, फ़ोन को ऐसे टेबल पे नहीं रखें, बहुत सारे बैक्टीरियाज आ सकते हैं, ठीक है। टिश्यू पेपर साथ रखें, मतलब ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें ना वो रखेंगे, ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें उनके अंदर होंगी इनहेरिट कि मतलब उन्होंने सीखा होगा अपने पेरेंट्स से, अपनी फैमिली से, या फिर उनकी फैमिली थोड़ी ऐसी हो सकती है जो थोड़ा मतलब इन चीज़ों का ध्यान रखती हो, ठीक है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, वैसे बहुत साधारण है, मतलब देखो ये तो बहुत कॉमन चीज़ें होती हैं, हर कोई करता है, है ना? <coughs> अपने साथ कोई सैनिटाइज़र रखना, कोई चीज़ रखना जिससे कि आप बिल्कुल आपके हैंड्स वैंड्स बिल्कुल सही रह जाएँ, ठीक है? तो ये छोटी-छोटी चीज़ों का ना वो काफ़ी ख्याल रखते होंगे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि नेल्स को कट करके रखना, मतलब हाइजीन को जिस प्रकार से मेंटेन कर सकते हैं ना उस प्रकार से। और इनके अंदर से ना थोड़ी-थोड़ी भीनी-भीनी इत्र की खुशबू भी आ सकती है या डिओड्रेंट की, आप मान सकते हो दोनों में से कोई भी चॉइस उनकी हो सकती है, या तो डिओड्रेंट या फिर एक जो इत्र होता है खुशबूदार, तो वो उनमें से हल्की भीनी भीनी सी खुशबू आ सकती है। और जैसे फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स है, तो मुझे यहाँ पे लग रहा है कि जैसे उन्हें आप देखोगे ना, आ, थोड़ा सा आप अपनी नज़रों को इधर उधर करोगे, क्योंकि आपने आज से पहले कभी किसी को देखते समय आप इतना शर्माओगे नहीं जितना आप उनको देखकर शर्मा जाओगे। ये आपके साथ पहली बार होगा कि जब आप उन्हें देखोगे ना, आप शर्माने लग जाओगे, आप बहुत शर्माओगे। और जैसे ही वो हंसेंगे ना, मतलब समझ लो <laughs> आपका तो दिल ही गया बस, ठीक है, दिल लुट गया वही बिल्कुल पूरा, ऐसा हो जाने वाला है। उनकी स्माइल इतनी प्यारी होगी, उनकी स्माइल इतनी सुंदर होगी, मतलब वो आप चाहे दुनिया के लिए कैसे भी हो, आपके लिए वो बहुत अच्छे होंगे। मतलब देखते ही ना, जैसे कहते हैं ना कि बस आ, आपसे देखा नहीं जा रहा है, आप शर्मा रहे हो, आप छुप के छुप के देखना चाह रहे हो, ऐसे <clears throat> ऐसा होगा आपके अंदर। <clears throat> ये चेंज आएगा आपके अंदर। तो लेट्स सी <coughs> आपके लिए मैसेज क्या आते हैं। अच्छी रीडिंग आई है, इनमें से कुछ कुछ चीज़ें हो सकती है। देखो मैं ये नहीं कहती पूरे ऐसे दिखते होंगे, लेकिन कुछ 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 कुछ। और हेयर्स बहुत होने वाले हैं, स्पेशली अगर ये मेल है तो इनके बॉडी हेयर्स तो बहुत होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा। फाइनेंशियल सिक्योरिटी, तो काफ़ी फाइनेंशियली सिक्योर होंगे, ठीक है। <coughs> सॉफ्ट हार्टेड मैंने कहा ना, वो दिखने में चाहे वैसे भी वो रफ एंड टफ बिल्कुल नहीं दिखते होंगे, मतलब दिखने में भी सॉफ्ट होंगे, अंदर से भी सॉफ्ट होंगे। दिखने में बड़े ना चुलबुले से, सॉफ्ट से, और हाथ में कोई शायद जैसे मेल्स होते हैं, स्पेशली जो थोड़े पंजाबी मेल्स होते हैं, वो हाथ में ना कड़ा पहन के रखता है बड़ा सा, तो ऐसा भी थोड़ा आपको लग सकता है। आप थोड़ा पंजाबी बॉयज़ मान के चलो, थोड़े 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 थोड़े, ठीक है। और अगर ये सिख होंगे तो बात अलग हो सकती है। आ जाओ ना मेरे पास, आई नीड यू. तो उनकी नज़रें जब आपको देखेंगी ना, <coughs> आपके लिए एक सॉन्ग आ रहा है, देखती है जिस तरह से तेरी नज़रें मुझे, मैं खुद को छुपाऊँ कहाँ, जादू है नशा है मदहोशियाँ, खुद को छुपा के अब जाऊँ कहाँ। ये लिटरली ये फीलिंग आएगी आपको अपने SPOUSE को देखकर, लिटरली। और जब वो आपको देखेंगे ना, जिस जैसे नज़रों से देखेंगे वो आपको, मतलब आप नज़रें नहीं मिला पाओगे, वो इतने रोमांटिक होंगे, उनकी नज़रों में इतना प्यार भरा होगा, मैं कैसे समझाऊँ। Eyes with full of tears, nothing is more special than this. अच्छा, उनकी कुछ लोगों की आंखें ना ऐसे लगती है क्या तुम रो रहे हो क्या, मतलब उनकी आंखें इतनी चमकदार होती हैं, इतनी लस्ट्रस होती हैं कि उनको देखकर ऐसा लग रहा है यार उनकी आंखों में पानी पानी आ रहा है क्या, मतलब थोड़ा थोड़ा ना कि आंखें थोड़ी ऐसी चमका करेंगी, या आंखें बड़ी मोटी मोटी सी हो सकती हैं इनकी, तो दैट्स वाई ऐसा लग सकता है आपको। एंड लव तो डेफिनेटली वो आपके लिए प्यार ही लेकर आएंगे, आपके लिए एक लव प्रपोजल ही लेकर आएंगे, ठीक है। सॉफ्ट किस, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपके हैंड्स में किस कर सकते हैं, या जब वो आपको पहली बार मतलब ऐसा थोड़ा क्लोज आए तो वो आपके हैंड्स पे बहुत सॉफ्टली उनके लिप्स आपको फील होए बहुत सॉफ्टली, और अपने फोरहेड पे स्पेशली उन्हें आपके आईब्रोज के बीच या नोज़ पे किस करना बहुत पसंद होगा, आपको बहुत क्यूट लगता होगा ये, ठीक है। और लास्ट मैसेज हम देखते हैं, लव करो जज नहीं, तो भाई उन्हें प्यार करो, आ, उन्हें जज नहीं, और आपकी नज़रों में हमारे जीते जी कोई और नहीं बस सकता, तो बस आपकी नज़रों में अब कोई और बस भी नहीं, बसेगा भी नहीं और बस भी नहीं सकता, वो कह रहे हैं। इंट्रोवर्ट, आप दोनों में से कोई एक इंट्रोवर्ट हो सकता है, <coughs> दोनों भी हो सकते हो। एक बार तो मुझे देखो ना, ओए होए बिल्कुल रेजोनेट कर रही है रीडिंग, बिल्कुल रेजोनेट हो रही है। No talk just love into my eye, look into my eyes. अच्छा अच्छा को तुम्हें तुम्हें आ, मतलब तुम शर्मा रहे हो तो बस लुक एट माई आईज, तुम्हें बात नहीं करनी मत करो, लेकिन मेरी आंखों में देखो, ऐसे कह रहे हैं। बहुत प्यारी रीडिंग आई है, कितनी रेजोनेट कर रही है। तो अगर आपको अच्छी लगी हो आज की रीडिंग, लाइक Subscribe Comment जरूर करिएगा। अभी के लिए बाय, ठीक है, जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे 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 पायल टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं आपके SPOUSE दिखने में कैसे होंगे, मतलब वो दिखते कैसे होंगे। आज बिल्कुल पूरा फोकस हम इसी टॉपिक पे या इसी कंसेप्ट पे हम करने वाले हैं। क्या हो रहा है, फोकस नहीं आ रहा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं कार्ड्स को शफल और फिर लेते हैं भगवान का नाम और फिर आपकी रीडिंग देखते हैं, ठीक है। ओके। <coughs> काफ़ी समय बाद मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, बहुत टाइम हो गया मुझे ना ये टॉपिक करे हुए, तो आज बस इसकी एनर्जी आई, मैंने कहा चलो करते हैं। देखो आपका दो बार टेन ऑफ कॉइन्स आया है, मीन्स टेन ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ टेन ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ भी टेन ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। और देखो यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स और थ्री ऑफ, अच्छा एक चीज़ बताऊँ, यहाँ पे जो मुझे आ रही है, उनकी स्माइल बहुत क्यूट होगी, बहुत क्यूट होगी उनकी स्माइल। लाइक आप देख सकते हो, जैसे आपने रिश्ता कहलाता देखा होगा तो उसमें कार्तिक नायर है ना, तो उनके जो थोड़े जैसे स्माइल है ना, उनके टीथ, उनकी स्माइल काफ़ी क्यूट है, ठीक है। तो ऐसी थोड़ी क्यूट स्माइल हो सकती है, मतलब जैसे देख कर ही ना मतलब बच्चा ही खिल जाए बिल्कुल <laughs> ठीक है, तो बहुत क्यूट स्माइल हो सकती है। और अगर देखें तो वैसे वो हंसते ही रहते होंगे, खिलखिलाते रहते होंगे, हंसते रहते होंगे, उनके घर में भी सारे ऐसे ही होंगे, मतलब हंसते ही रहते होंगे, खेलते ही रहते होंगे, मतलब खुश रहते होंगे एक तरीके से आप ये कह सकते हो। और तभी उनके अंदर ये चीज़ इनहेरिट होगी कि वो भी हंसते और ऐसे खुशी रहते हैं। और उनका ना फेस अपनी मदर पे ज़्यादा जाएगा या अपनी दादी माँ पे ज़्यादा जाएगा, ठीक है। जब आप उनकी मदर को या उनकी दादी माँ को देखोगे ना अगर उस टाइम तक, तो आपको ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल जैसे ना एकदम कॉपी आ गई है <laughs> ऐसे आपको लगेगा कुछ लोगों को, ठीक है। और नाक थोड़ी बड़ी होगी, थोड़ी मोटी हो सकती है नाक, राउंड हो सकती है, थोड़ी बड़ी हो सकती है, और लेकिन है बड़े क्यूट यार, कुछ भी कहो। और एक तो राउंड नोज़ आ रही है और एक थोड़ी सी पॉइंटेड, मतलब शार्प, जिसे कहते हैं ना बिल्कुल शार्प नोज़, ऐसे थोड़ी चोच <laughs> थोड़ी सी शार्प नोज़ या फिर थोड़ी सी आ, बड़ी नोज़, ओके, ऐसी नोज़ हो सकती है। और आईज़ इनकी मुझे आंखों में तो ऐसा लगा करेगा कभी कभी जैसे भैया सूरमा लगा रखा है सच में। एक तो इनकी आंखें छोटी छोटी, ऊपर से इनके आई बॉल्स जो मतलब इनके आंखों का कलर होगा वो इतने ब्लैक या इतना डार्क, ठीक है। तो जब इन ये अपना चश्मा उतारते होंगे या उतारती होंगी या फिर मतलब चश्मा लगाओ ना लगाओ, अब इनकी आंखों में देखते होगे ना, आप कहते होगे खुली है ना आंखें, बंद तो नहीं है ना <laughs> या फिर ऐसा भी हो सकता है आप उन्हें बोलोगे और तुम्हारी आंखों में तो ऐसा लगता है भगवान ने बिल्कुल नेचुरल काजल भर दिया है। होता है कुछ लोगों की आंखों में, ऐसे नहीं कह रही मैं, सच में यहाँ पे दिख रहा है, आप देख लो, चाहे देख लो, बिल्कुल लगता होगा ना उनकी आंखों में बिल्कुल ऐसा जैसे नेचुरल काजल भरा पड़ा है। और बीयर्ड उनको आती होगी, लेकिन उनको मूछें रखने का ज़्यादा शौक होगा। और क्योंकि उनकी बीयर्ड ना काफ़ी बड़ी आ जाती होगी, जैसे बहुत बड़ी आ जाती है ना, बहुत घनी बहुत घनी, जैसे आप आ, आपने अरिजीत सिंह की देखी होगी ना, और और मैं किसकी बताऊँ, अरिजीत सिंह की जैसी है, थोड़ी थोड़ी वैसी सी हो सकती है, थोड़ी घनी। और ये थोड़ा सा ना मतलब ऐसे ही रखते होंगे, थोड़ी शेव्ड रखते होंगे और थोड़ी थोड़ी मूछें रखते होंगे, ठीक है, बस इनको इतना पसंद होगा। अब जैसे कोई फीमेल है, फीमेल की हाइट जो नज़र आ रही है ना, जैसे मेल की हाइट मुझे थोड़ी लॉन्ग नज़र आ रही है और ब्रॉड नज़र आ रहे हैं, जैसे यहाँ पे मस्कुलर दिखा रखा है, थोड़े मस्कुलर हो सकते हैं। देखो पतले भी हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे पतला सा भी आ रहा है कोई व्यक्ति, ठीक है, तो आप या तो थोड़े पतले मान के चलो, काफ़ी पतले, या फिर थोड़े मस्कुलर। लेकिन मस्कुलर होंगे तो फिर ये कुछ जिम वगैरह करते होंगे, ऐसा कुछ हो सकता है, या मतलब इनको पहलवानी करने का शौक हो सकता है, पहलवान भी हो सकते हैं। ओके, अगर जैसे कोई लेडी है तो उनकी हाइट थोड़ी शॉर्ट नज़र आ रही है मुझे, मतलब वो जो भी आप हो, ठीक है, मेल हो, आपसे थोड़ी छोटी होंगी आपकी वाइफ, ठीक है, और बहुत क्यूट लगती होंगी आपसे, ठीक है, और जैसे आपकी छाती तक आ गई हो, ओके, ऐसे। और <coughs> वो पतली होंगी, मुझे आज पतली लड़कियाँ ही नज़र आ रही हैं मुझे। और उनका ना आ, उनके रहन सहन का ढंग बड़ा प्यारा होगा, जैसे वो कुछ ना कुछ घुंघरू वाली चीज़ें पहनती होंगी, या फिर जो छन छन वाली चीज़ें होती है ना, पायल पहन ली, छन छन चूड़ियाँ पहन ली, घुंघरू वाली चीज़ें, टॉप्स पहन ली है, ऐसे मतलब ऐसे झुमकियाँ पहन ली, ऐसी चीज़ें पहनती होंगी, ऐसी चीज़ें, ओके। और सिंपल उन्हें, वैसे तो उन्हें ना थोड़े हैवी सूट्स काफ़ी पसंद होंगे, काफ़ी हैवी सूट्स काफ़ी पसंद होंगे आपकी वाइफ को। लेकिन जैसे शादी नहीं हुई होगी तो वो थोड़े आ, समझ लीजिए प्रिंटेड कपड़े ज़्यादा पहनती होंगी, प्रिंटेड प्रिंटेड कपड़े ज़्यादा पहनती होंगी। और ज़्यादातर जैसे जो फ्रॉक्स होती है ना, फ्रॉक काइंड ऑफ बड़ी बड़ी फ्रॉक्स, मतलब काफ़ी आप फ्लेयर्ड कुर्ती मान के चलो, ऐसे अनारकली टाइप, ठीक है, कि बीच में बेल्ट कोई लगा ली और फिर थोड़ा ऐसा फ्लेयर्ड पहन लिया, ऐसी चीज़ें वो ज़्यादा पहनती होंगी। और प्रिंटेड साड़ीज़ उन्हें काफ़ी पसंद होंगी, प्रिंटेड कपड़े ज़्यादा पसंद होंगे, या फिर ज़री वाले कपड़े होते हैं ना वो काफ़ी पसंद होंगे, जैकेट्स उन्हें बहुत पसंद होंगी, ठीक है, चाहे वो शॉर्ट जैकेट हो, चाहे वो लॉन्ग जैकेट हो, चाहे वो हाफ जैकेट हो या फुल जैकेट हो, कैसी भी हो, मतलब हाफ स्लीव या फुल स्लीव सारी पसंद होंगी। जैकेट्स का बहुत शौक हो सकता है, या विंटर क्लोथ्स का उनको बहुत शौक हो सकता है, सॉफ्ट कपड़ों का बहुत शौक शौक हो सकता है। और जो फेस नज़र आ रहा है, जो थोड़ा चिन थोड़ा बड़ा हो सकता है, चिन बड़ा नहीं मतलब थोड़ा सा ऐसा, थोड़ा सा दिखेगा, मतलब ऐसे चिन ऐसा, ठीक है, थोड़ा ऐसे लाइन हो सकते हैं, कुछ लोगों के चिन पे ना लाइन होती है, तो ऐसे कोई चिन हो सकती है। स्पेशली मेल की मुझे ऐसी नज़र आ रही है, फीमेल की तो बहुत छोटी चिन है, मतलब फीमेल की तो बहुत ही बेबी फेस होता है ना, बहुत क्यूट सा गोल सा फेस नज़र आ रहा है मुझे। और ईयर्स थोड़े बड़े हो सकते हैं, थोड़े मतलब जैसे एवरेज होंगे, दिखने में थोड़े बड़े लगते होंगे इनके ऊपर, लेकिन अच्छे लगते होंगे काफ़ी। और <clears throat> और देखें तो आईब्रोज़ बड़ी इनकी ना गोल गोल सी होंगी आईब्रोज़। जैसे कुछ लोगों की ना देखकर ही ना उनकी आईब्रोज़ देखकर ऐसा कितना शांत है ये, ऐसे देखकर लगता होगा आपको, ठीक है। तो आपकी ये तो हो गई इनके थोड़े बहुत लुक्स। आपको देखकर कैसा लगेगा जब आप उन्हें देखोगे ना, आप एक तो ना उनको ऐसा जैसे आप उन्हें कहोगे ही कहोगे तुम इस पर गए ही हो, पूरे गए हो, चाहे अपनी मम्मी पर, पापा पर, या भाई बहन भी थोड़े थोड़े सेम सेम से लगते होंगे, होता है ऐसा, ठीक है। कुछ भाई बहन ऐसे होते हैं जो बहुत सेम सेम से लगते हैं, चाहे वो कितने साल बाद ही क्यों ना हो हुए हो, तो ऐसा भी हो सकता है थोड़ा इनके साथ, ठीक है। या फिर ये इनका कोई ट्विन ब्रदर या सिस्टर भी हो सकते हैं, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। और जब आप इन्हें देखोगे ना स्पेशली इनटू his eyes और हर आइज़, आप थोड़ा कहोगे कि भाई तुम्हारी आँखों में इतना अंधेरा बड़ा है ना कि <laughs> मुझे मतलब अ, कैसे समझाऊं, इनकी आँखें बड़ी नशीली होंगी, इनकी आँखें बड़ी ना बड़ी अ, ये कहते हैं देखते ही आपको ऐसा लगे जैसे मतलब खो जाओ, ऐसी ऐसी आँखें होंगी इनकी, बड़ी ऐसी आँखें, सुंदर आँखें होंगी, ठीक है, कह सकते हैं छोटी सी डार्क सी, ओके, मतलब थोड़े काजल जैसा लगा रखा हो और आई कलर बहुत डार्क हो सकता है, तो बहुत सुंदर आँखें होंगी इनकी, ठीक है, थोड़ी वैम्पायर आइज भी कह सकते हो। <laughs> ठीक है, मतलब मेरे को तो जो समझ आ रहा था बस मैं आपको बता रही हूँ, जो मुझे यहाँ से फील हो रहा है कि आप बस समझ जाओ कैसी आँखें हैं, ठीक है ना। और दिखाती हूँ मतलब जो मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। जैसे आप ये देख सकते हो थोड़ी थोड़ी, जैसे यहाँ पे ब्लैक कलर अगर आ जाए तो मतलब इस तरीके की थोड़ी आँखों की शेप हो सकती है और थोड़ी आईब्रोज भी थोड़ी गोल गोल सी ऐसी हो सकती हैं, ठीक है। तो मतलब थोड़ा थोड़ा जो मुझे दिख रहा था ना आईज़ का, वो मैंने आपको बता दिया कैसा। और जो लड़कियों की आँखें होंगी ना वो काफ़ी बड़ी मोटी मोटी आँखें हो सकती हैं, मतलब उनकी राउंड आइज़ हो सकती हैं स्पेशली, मुझे लड़कियों की नज़र ऐसी ही आ रही है, ठीक है। तो जब आप उनकी आँखों में देखोगे you feel lost, okay. And we have जैसे three of pentacles, three of pentacles आप कह सकते हो कि वो ना आपका हाथ पकड़ने की कोशिश करेंगे। एक तो ना आपको ये चीज़ थोड़ी सी ऑकवर्ड लग सकती है, लेकिन वो आपका हाथ पकड़ने की कोशिश करेंगे ड्यूरिंग फर्स्ट मीटिंग या थोड़ा ऐसा। और जब वो आपका हाथ पकड़ेंगे ना, you feel थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट। जैसे कुछ लोगों के हाथ पकड़ के ऐसा लगता है ना तो बड़े सॉफ्ट से हो रहे हैं, ड्राई फील नहीं होते, मॉइस्चर थोड़ा फील होता है, या फिर थोड़े सॉफ्ट हैंड्स, मॉइस्चर भी ना हो, बहुत सॉफ्ट, मतलब गद्दम गद्दम से बिल्कुल ऐसा आपको फील हो सकता है। एंड जैसे किंग ऑफ स्वोर्ड्स है तो किंग ऑफ स्वोर्ड्स से कह सकते हैं आ, वो ना उनकी नज़रें बड़ी स्ट्रॉन्ग हो सकती हैं। जैसे अगर स्पेक्टिकल्स <clears throat> हो सकते हैं थोड़ा प्रोटेक्शन के लिए लगाते हो, लेकिन अगर स्पेक्टिकल्स नहीं लगाते होंगे तो आई बहुत अच्छा होगा, इनका आई विजन काफ़ी क्लियर हो सकता है। ओके, ऐसा भी कह सकते हैं कुछ लोगों के SPOUSE के लिए। Three of coins, three of coins से कह सकते हैं कि <clears throat> आपकी SPOUSE या आपकी SPOUSE हाथ पैर गले में कुछ ब्लैक कलर का बांध के रखते होंगे जिससे कि उन्हें नज़र ना लगे, और या फिर काफ़ी बचपन से उन्होंने बांध रखा हो, ऐसा कुछ हो सकता है। और ten of coins, ten of coins से ये कह सकते हैं कि उन्हें देखकर ना आपको ऐसा लगता होगा जैसे ये व्यक्ति ना बहुत ज़्यादा स्पेशली इनके वेज में भी ना आपको एक हॉस्पिटैलिटी नज़र आती होगी, जैसे कहते हैं ना मेहमान नवाजी, थोड़ी ऐसी अब वाइब आपको आती होगी, जैसे मेहमान नवाजी जिसे कहते हैं, या फिर थोड़ी हॉस्पिटैलिटी आप लगा लो, थोड़ा सा सामने वाले को ज़्यादा प्रायोरिटी दो जिससे कि वो आपसे घुले मिले। ये चीज़ आपको अपने SPOUSE के अंदर देखने को मिलेगी। उनकी आवाज़ थोड़ी थोड़ी भारी हो सकती है, और जो फीमेल की है वो थोड़ी सी चाइल्डिश हो सकती है थोड़ी सी। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा है, आप देख रहे हो काफ़ी क्यूट कॉम्बिनेशन ये नज़र आ रहा है मेल फीमेल का। तो ऐसा कुछ मुझे एनर्जी आई। और बाल भी काफ़ी ना आपके SPOUSE के घने हो सकते हैं, काफ़ी अच्छे बाल हो सकते हैं, फीमेल के भी और मेल के भी, ठीक है, मोटे थिक हेयर्स हो सकते हैं। एंड माय बुग्गू, <laughs> तो वो तो आपको देखकर ये कहेंगे you are my Buggu, you are my baby. <laughs> आप उनके सामने बेबी लगोगे। लेट्स डांस टुगेदर, तो ऑब्वियसली उन्हें डांस करना काफ़ी अच्छा लगता होगा और वो आपके साथ डांस करना चाहेंगे। नैनो की तो नैनो ने बांधी कैसी डोर रे, तो ये एक सॉन्ग आ रहा है, आप सुन लेना अगर मन करे तो, अच्छा सॉन्ग है। And will give you flowers, आपको कुछ फ्लावर्स गिफ्ट कर सकता है। एक्सीडेंट हो सकता है कोई बचपन में या फिर कोई किसी उम्र में उनके कोई ऐसा चोट लग गई हो जिसका निशान उनके कहीं ना कहीं हो, तो वो आपको वो ज़रूर दिखाएंगे। हाथ पे हो सकता है, कोनी पर हो सकता है, आईब्रो के आसपास हो सकता है, ठीक है, और नोज़ पे हो सकता है, लिप्स के नीचे हो सकता है, ठोड़ी पे हो सकता है, ठीक है। तो थोड़ा ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि थोड़ा बहुत ऐसा कुछ मार्क हो सकता है। और at age twenty five and half to twenty nine ये उम्र हो सकती है जिसमें आप दोनों मिलें एक दूसरे से, या फिर ये उम्र थोड़ी मैटर करती हो काफ़ी। रिफ्लेक्शन आपको थोड़ी थोड़ी अपनी रिफ्लेक्शन भी उनमें नज़र आएगी, थोड़ी थोड़ी, मतलब थोड़ी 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 थोड़ी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी थोड़ी। और थ्री टू फाइव ईयर्स भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं।
और फ्रेश स्टार्ट, एक नई शुरुआत होगी एक नए इंसान के साथ, ठीक है। और तेरा होने लगा हूँ एक सॉन्ग आ रहा है आपके लिए। And we have last card, love love only love in their heart. उनके दिल में सिर्फ प्यार ही प्यार होगा आपको, आपके लिए, ठीक है। सो आज की रीडिंग कुछ इस प्रकार से थी जो कि बहुत रेजोनेट करी और बहुत प्यारी लगी, तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और चलिए एक साथ बोलते हैं हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, श्री श्री राधे गोविंद श्याम हरे बोल, श्री राधे, जय श्री राधे।